Hello friends, welcome to study news. आज हम लोग इस चैप्टर में अंग्रेज़ों की भारत पर आक्रमण के बारे में पढ़ेंगे। आप लोग तो जानते ही हैं कि अंग्रेज़ के आने के पहले भारत में बहुत सारी रियासतें थीं, बहुत सारे राजा राज करते थे, जिसमें मेन मुग़ल थे और भी लोग थे। और मुग़ल का जो सिस्टम था वो केंद्रीय था भारत में, केंद्र में मुग़ल चल रहे थे। अब मुग़ल जो है, इनकी एक बड़ी प्रॉब्लम ये रही कि ये सारे रियासतों को और जो अनेक जातियाँ यहाँ पर थीं, उनको एक राष्ट्र की भावना जगाने में ये लोग असफल रहे थे। इन लोगों ने कभी भी ये कोशिश नहीं की कि सबको एक कर कर चले। इसी का फ़ायदा अंग्रेज़ों ने उठाया। आप तो जानते ही अंग्रेज़ हमेशा से फूट डालो और राज करो में विश्वास रखते थे। और छोटे मोटे जो राजा थे, जो इधर उधर कई रियासतों में बटे हुए थे, वो भी मुग़लों को हराना चाहते थे। और कई लोग तो धीरे धीरे मुग़लों से अलग होकर एक राज्य स्थापित भी करने में कामयाब हो गए थे। फिर मुग़लों में भी आप जानते हैं कि जो लास्ट के कई मुग़ल राजा आए थे, वो कोई काम के तो थे नहीं, बहुत ज़्यादा उनकी ख्याति नहीं थी, वो कठपुतली बनकर रह गए थे अपने ही सामंत और अपने ही जो अ, अमीर वर्ग था उनके। तो उनको कह सकते हैं कि जो मुग़ल के राजकुमार होते थे उनको ज़बरदस्ती बैठा दिया जाता था कि हाँ ठीक है, ये राजकुमार बन गया, लेकिन उनकी कोई बहुत बड़ी पहुंच नहीं होती थी, वो किसी प्रकार के एक महान राजा नहीं कहला सकते थे। इसी कारण आगे चल के बंगाल, अवध और दक्कन, इनके जो सूबेदार बनाए थे मुग़लों ने, उन्होंने इनसे ही लड़ाई करके अलग एक राज्य बना लिया और ये लोग स्वतंत्र हो गए। इन सबको देखते हुए अंग्रेज़ों ने भी ये समझ लिया था कि इनमें कोई एकजुटता नहीं है, इन पे आक्रमण अलग-अलग करके हम लोग यहाँ पे राज कर सकते हैं। और सत्रह सौ उनतालीस में जब नादिर शाह का आक्रमण हुआ था मुग़लों पर, उस समय मुग़ल एकदम धराशायी हो गए और मुग़लों की सारी शक्ति और सारा प्रशासन खत्म हो गया। आपको ये पता होगा कि उत्तरी भारत में साम्राज्य के लिए तीन मुख्य दावेदार थे, जिसमें मुग़ल थे, अफगान थे और मराठा थे। इन तीनों के बीच में त्रिकोणीय संघर्ष हो रहा था, जिसमें अफगानों की तरफ से अहमद शाह अब्दाली था जो नेतृत्व कर रहा था, और पेशवाओं के अधीन मराठा चल रहे थे, और मुग़लों की शक्ति को बार-बार ये लोग चैलेंज कर रहे थे, जिससे कि काफ़ी मुग़लों को हानि पहुंची थी और इन लोगों ने काफ़ी उनकी सीमा को सीमित कर दिया था। इसके बाद अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को पानीपत के तीसरे युद्ध, जो कि सत्रह सौ इकसठ में हुआ था, वहाँ पर हरा दिया और अहमद शाह अब्दाली की जीत हो गई थी। इस जीत के बाद ऐसा लग रहा था कि अफ़गान राजा अहमद शाह अब्दाली अब यहाँ पर राज करेगा, लेकिन अफ़गानिस्तान में हो रहे दिक्कतों के कारण उसे वहाँ से लौटना पड़ा और फिर भारत में फिर से संघर्ष चालू हो गए। अनेक राजा आपस में फिर से लड़ने लग गए। आप जानते हैं कि इस समय तक east india company ने कोई ख़ास लड़ाई नहीं लड़ी थी किसी भी राजा से, लेकिन राजा लोग आपस में ही इतना लड़ के कमज़ोर हो गए थे कि इससे east india company को काफ़ी फ़ायदा पहुंचा और उन्हें कोई ख़ास इन लोगों से लड़ने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी और कई रियासतें तो उनके अधीन नॉर्मल तरीके से ही आ गईं।
कई जगह तो जो उत्तराधिकारी होता था वही मारा जाता था तो रियासत जो है लावारिस हो जाती थी, वहाँ पे अंग्रेज़ आराम से राज कर लेते थे। इस पर एक राइटर थे पी स्पीयर, उन्होंने लिखा था कि इस प्रकार अंग्रेज़ हिंदुस्तान की इस लावारिस जागीर के उत्तराधिकारी सिद्ध हो गए। और इसी प्रकार का एक त्रिकोणीय युद्ध दक्षिण भारत में भी हो रहा था, जिसमें निज़ाम, मैसूर और मराठों के बीच एक और त्रिकोणीय युद्ध हुआ था। और कंपनियों में भी एक त्रिकोणीय संघर्ष हुआ था, जो आप जानते होंगे कि अंग्रेज़ों और फ्रांसीसी और जिसमें डच कंपनी भी शामिल थी, ये तीनों आपस में उलझ गई थी, जिसमें काफ़ी जोड़ तोड़ और संघर्ष और षड्यंत्र करने के बाद अंग्रेज़ जिसमें कामयाब हुए थे। वैसे भी आप लोग जानते हैं कि अंग्रेज़ बहुत बड़े षड्यंत्रकारी होते थे। उन्होंने इस त्रिकोणीय युद्ध में जीत हासिल की और डचों और पुर्तगालियों को काफ़ी दूर तक ढकेल दिया। इसके बाद डचों ने पुर्तगालियों को भारत, श्रीलंका और मसाला द्वीप, जिसमें आधुनिक इंडोनेशिया होता है, वहाँ से खदेड़ दिया था। और अंग्रेज़ों ने डचों को इंडोनेशिया तक खदेड़ दिया, जिसके कारण 1948 तक डच सिर्फ इंडोनेशिया तक बने रह गए थे। लास्ट में बची फ्रांसीसी कंपनी, सो 19वीं शताब्दी के अंतिम तक जाते जाते कर्नाटक के तीन युद्ध में लड़े गए, जिसमें फ्रांस और अंग्रेज़ों के बीच हुए तीनों युद्धों में आखिरी में अंग्रेज़ों की विजय हुई और फ्रांस को छोड़ के जाना पड़ा। 19वीं शताब्दी अब पूरा अंग्रेज़ों का था। अंग्रेज़ आराम से भारत में प्रशासन संभाल सकते थे और राज कर सकते थे। अंग्रेज़ों ने सिंध अठारह में और पंजाब अठारह सौ उनचास में जीत लिया था। उसी वर्ष देखा जाए तो दक्षिणी बर्मा भी अंग्रेज़ों के साम्राज्य में शामिल हो गया। भारत के भिन्न भिन्न भागों की अंग्रेज़ों द्वारा विजय की प्रक्रिया लगभग सौ वर्षों में पूरी हुई थी। अंग्रेज़ों को अनेक राजनयिक तथा सैनिक असफलताओं का सामना जरूर करना पड़ा, लेकिन अंत में वे विजय जरूर हुए। यदि हम अंग्रेज़ों की सफलताओं पर एक दृष्टि डालें तो स्पष्ट होगा कि अस्त्र शस्त्र और भौतिक सभ्यता के क्षेत्र में वे अपने प्रतिद्वंदी से बहुत आगे थे। राजा महाराजाओं के पास तलवारें होती थी, भाला होता था, अंग्रेज़ों के पास आधुनिक बंदूकें, तोप, इन सब के कारण वो काफ़ी आगे थे और उन्हें लड़ने के नए नए तरीके भी पता थे। भारतीय शक्तियों द्वारा प्रयोग में की जाने वाली तोपें, बंदूकें यूरोपीय द्वारा प्रयोग किए जाने वाले अस्त्र शस्त्रों के अनुपात में मंद गति से थी, भारी तथा कम दूरी तक मार करने वाली थी। यूरोपीय बंदूकें भारतीय बंदूकों से तीन गुना अधिक अच्छी और काफ़ी तेज़ भी थी। और आप जानते ही हैं कि बाद में कई भारतीय शक्तियों जैसे निज़ाम, मैसूर, मराठों तथा सिखों ने यूरोपीय सेना भर्ती की और यूरोपीय अस्त्र शस्त्र मंगवाए, लेकिन उससे भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। अपने सैनिक अफसर तथा जवान कभी भी नौसिखियों के स्तर से ऊपर उठ ही नहीं पाए थे, इसलिए वे अंग्रेज़ों द्वारा शिक्षित सैनिकों तथा अफसरों की बराबरी कभी नहीं कर पाए। अंग्रेज़ों की जो सैनिक बटालियन थी वो बहुत ही अनुशासित थी। उनके अंदर एक सेना को लेकर डिसिप्लिन था, जो कि हमारे राजा महाराजाओं की सेना में बिल्कुल भी मिलता नहीं था।
जिस कारण वो लोग युद्ध में भी आसानी से इस चीज़ का फ़ायदा उठा लेते थे। कंपनी अपने सैनिकों में पूर्ण अनुशासन पर जोर देती थी। उन्हें नियमित रूप से वेतन भी मिलता था। उनकी तुलना में अधिकतर भारतीय राजाओं को अपने सेना को नियमित रूप से वेतन देने में कठिनाई होती थी, क्योंकि उनके पास इतने फंड तो होते नहीं थे। कई बार मराठे सरदारों को कृषकों से भूमिकर एकत्रित करने के लिए अपनी सेना को युद्ध से हटाकर उस कार्य में भी लगाना पड़ता था, जिस कारण उनकी सेनाओं में डिसिप्लिन नाम की चीज़ नहीं बचती थी। अंग्रेज़ों के सफल होने का तीसरा सबसे बड़ा पॉइंट था कि कंपनी को अपने असैनिक कर्मचारियों के अनुशासन का भी लाभ होता था। सेना का निदेशक उन प्रशासकों के अधीन था जो उन पदों को अपने संबंधों के कारण नहीं बल्कि अपनी योग्यता के कारण प्राप्त करते थे। हमारे यहाँ ये सिस्टम था कि राजा का बेटा राजा होता है, वैसे ही सामंत का बेटा सामंत। जो सेना का सरदार होता था वो अपने किसी रिश्तेदार को सैनिक बना देता था, लेकिन वहाँ पर ऐसा नहीं होता था। जो काबिल होता था उसी को बनाया जाता था। अंग्रेज़ों के विजय का चौथा सबसे बड़ा कारण ये भी था कि उनके पास संयोग से बहुत अच्छे कमांडर मिले, बहुत अच्छे लॉर्ड्स मिले, जिसमें Lord Clive, Warren Hastings, Munro, Wellesley, Lord Hastings, Dalhousie type के उत्तम, डलहौजी जैसे उत्तम और असामान्य श्रेणी के कमांडर और प्रशासनिक नेता मिले थे। ये उनमें से थे जो लोग अपने या किसी नेता के लिए नहीं, बल्कि इंग्लैंड के हितों के लिए, उसकी कीर्ति के लिए लड़ते थे। ऐसा नहीं है कि भारतीयों के पास अच्छे नेता या राजा नहीं थे। इनमें भी हैदर अली, टीपू सुल्तान, माधवराव सिंधिया, जैसन जसवंतराव होलकर, नाना फडणवीस और राजा रणजीत सिंह जैसे वीर योद्धा तो थे। उनके पास वीरता तो थी, परंतु वे सामरिक तंत्र में निपुण नहीं थे और न ही उनके पास दूसरी पंक्ति के विद्वान अच्छे नेता या राजनेता नहीं थे जो उनको परामर्श दे सकें। इन्हीं सब कारणों से अंग्रेज विजय हुए और अंग्रेज़ों ने आराम से भारत पर शासन कर लिया। तो इस वीडियो में आज इतना ही। इसकी कई सारी एपिसोड्स इस चैनल पर आएगी, so please subscribe and like this channel. Thank you very much.